श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। अगर आपके घर के मंदिर में भी आती है छिपकली तो हो जाए सावधान, नहीं तो हो जाओगे बर्बाद। जी हाँ दोस्तों, क्या होता है घर के मंदिर में छिपकली आने से क्या इसका कोई चमत्कारिक फल होता है या फिर होता घर में कोई भारी नुकसान, जानेंगे आज के इस वीडियो में। मगर उससे पहले आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें। दोस्तों, घर में अगर छिपकली आ जाए तो हम सभी उसे जल्द से जल्द भगाने में जुट जाते हैं। सबको लगता है ये बहुत ही अशुभ और गंदी होती है, और असल में देखा जाए तो छिपकली दिखने में तो अच्छी नहीं होती है, इसलिए उनको कोई अपने घर में आना पसंद नहीं करता है। मगर दोस्तों, आजकल छिपकली सिर्फ दीवारों पर ही नहीं चलती है, अपितु वो घर में सरस पर भी घूमने लगी है, और तो और वो घर के पूजा के मंदिर में भी देखी जाती है। तो क्या है इसकी वजह, क्यों वो अब घर में सभी जगह सरस पर पूजा घर में आती है, तो बताते हैं आपको। वीडियो में पूरा बने रहिए, क्योंकि वीडियो के अंत में हम आपको ऐसी खास बात बताने जा रहे हैं जिसको सुनकर आप सच में चौंक जाएंगे। तो दोस्तों, घर में अगर छिपकली आ जाए तो हम सभी उसे जल्द से जल्द भगाने में जुट जाते हैं। मगर क्या आपको पता है कि छिपकली को शास्त्रों में देवी लक्ष्मी का प्रतीक बताया जाता है? नहीं ना? तो आपको बता दें कि घर में छिपकली का दिखना शास्त्रों के हिसाब से शुभ संकेत माना जाता है। खासतौर पर जब जब छिपकली आपको घर के पूजा के मंदिर में नजर आ जाए तो यह और भी सौभाग्य की बात होती है। मगर ऐसा क्यों माना जाता है, तो बताएंगे आपको, पूरा बने रहिए। ऐसा माना जाता है कि घर के मंदिर में छिपकली नजर आए तो इससे आपको चमत्कारिक फल प्राप्त होते हैं। मगर आमतौर पर देखा जाए तो छिपकली को लोग बहुत अच्छा जंतु नहीं मानते हैं, इसलिए उसे भगाने के उपाय भी वो हर जगह तलाशते रहते हैं। मगर आपको बता दें कि अचानक छिपकली का नजर आना शुभ संकेत होता है। यदि छिपकली आपके घर के किचन या घर के मंदिर में नजर आए तो यह और भी शुभ होता है। अब आपको बता दें कि रोज अगर आपको घर के मंदिर में छिपकली नजर आ जाए तो इसका क्या मतलब होता है, तो बता दें कि यदि आपको अपने घर में मंदिर में रोज एक ही छिपकली नजर आए तो इसका अर्थ होता है कि आपको अपने जीवन में जल्द ही कोई शुभ समाचार प्राप्त होने वाला है। और साथ ही आपको बता दें कि कभी-कभी घर के मंदिर में छिपकली का नजर आना अशुभ संकेत भी देता है और ये आपके लिए बहुत ही ज्यादा अशुभ हो सकता है। वो कैसे, तो आपको बता दें कि अगर आपको आपके घर के मंदिर में काली छिपकली नजर आती है तो आपको बता दें कि ये अलक्ष्मी के घर आने का संकेत होता है। आपको शायद मालूम ना हो, मगर आपको बता दें कि अलक्ष्मी जो है वो देवी लक्ष्मी की ही बहन है। और जब ये घर में आ जाती है, जब ये जीवन में आ जाती है तो आपको इससे अपने जीवन में आर्थिक हानि ही होती है।
धन लाभ तो दूर की बात, आपके घर में कुछ ना कुछ ऐसी परेशानी आ जाती है कि आपका जो धन आपने बचाया हुआ है वो भी किसी न किसी बहाने से खर्च होता है रहता है। इसलिए आप ये याद रखें कि आपके घर के मंदिर में अगर काली छिपकली आपको दिखाई दे तो आप उसे तुरंत भगा दे, और अगर गोरी छिपकली दिखाई दे तो फिर तो माता लक्ष्मी का आने का पूरा संकेत है। और जिस घर में माता लक्ष्मी की कृपा होती है वो घर हर तरफ से तरक्की ही तरक्की करता है। धन की कभी कमी नहीं रहती है, सभी काम अच्छे से होते हैं और जल्द ही किसी शुभ समाचार मिलते हैं। अब आपको ये भी बता दें कि आपको किस दिन अपने घर में मंदिर में छिपकली का दिखना शुभ माना जाता है। तो आपको बता दें कि अगर आपको शुक्रवार के दिन अचानक से अपने घर के मंदिर में छिपकली दिख जाए तो इसे शुभ बताया गया है। अगर ऐसा होता है तो जल्द ही आपको अपने जीवन में धन लाभ होगा और आपके जीवन से सभी प्रकार के कष्ट जल्द से जल्द दूर हो जाएंगे और माता लक्ष्मी की पूर्ण कृपा होगी। क्योंकि दोस्तों, शुक्रवार माता लक्ष्मी का वार माना जाता है और इस दिन माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है। स्त्रियां इस दिन माता लक्ष्मी के लिए व्रत poojapaath करती है। अगर आप भी अपने जीवन में माता लक्ष्मी की कृपा चाहते हैं और अलक्ष्मी को घर से दूर करना चाहते हैं या फिर आपके जीवन में भी धन की समस्या है तो आप भी शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी का व्रत और पूजा कर सकते हैं। साथ ही आपको एक जरूरी बात और बता दें कि अगर कहीं आपको अपने घर के मंदिर में मरी हुई छिपकली दिख जाए तो यह जो होता है एक अशुभ संकेत होता है। और साथ ही आपको बता दें कि अगर आप सुबह सोकर उठते हैं और फिर आपको अचानक ही आपकी नज़र छिपकली पर पड़ जाए तो मानो ये जो संकेत होता है, ये संकेत बताता है कि जल्द ही आपको अपने जीवन में उन्नति और लाभ होने वाला है। एक और जरूरी बात दोस्तों, अगर घर के मंदिर के फर्श पर अचानक छिपकली चलती हुई नजर आए तो इसके पीछे क्या संकेत होता है? तो आपको बता दें दोस्तों कि यदि आपको घर के मंदिर की फर्श में अचानक से चलती हुई छिपकली नजर आ जाए तो इसका अर्थ होता है कि आपको जल्द ही आर्थिक लाभ होने वाला है। और वहीं अगर आपको मंदिर के फर्श में कहीं मरी हुई छिपकली नजर आ जाए तो इसके पीछे क्या संकेत होता है? तो आपको बता दें कि इसके पीछे ये संकेत होता है कि आपको कोई आर्थिक नुकसान होने वाला है। और साथ ही आपको बता दें कि आप कभी पूजा कर रहे हों और पूजा करते समय अचानक से आपके ऊपर छिपकली चढ़ जाए तो क्या होता है? तो आपको बता दें कि अगर पूजा करते वक्त अचानक से आपके ऊपर छिपकली चढ़ जाए तो आपको खुश होना चाहिए, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि पूजा के वक्त छिपकली का आपके ऊपर चढ़ना शुभ होता है। इससे जल्द ही आपकी मनोकामना पूरी होने वाली है, ऐसा संकेत होता है।
अब आपको बता दें कि दोस्तों छिपकली का दिवाली पर दिखना क्या संकेत देता है। तो दोस्तों आपको बता दें कि अगर आपको दिवाली या अन्य किसी बड़े पर्व पर अचानक से घर के मंदिर में छिपकली नजर आ जाए तो इस संकेत का क्या मतलब होता है। तो आपको बता दें कि दिवाली पर अगर आपको छिपकली अचानक से घर के मंदिर में नजर आ जाए तो इसको आप शुभ संकेत ही समझे, क्योंकि दिवाली का पर्व देवी लक्ष्मी को समर्पित होता है और इस दिन अगर आपको उनके प्रतीक के रूप में छिपकली नजर आ जाए तो यह आपके लिए शुभ ही कहलाएगा। मगर साथ ही अगर आपको कोई जख्मी छिपकली नजर आ जाए या फिर कोई ऐसी छिपकली नजर आ जाए जिसकी पूंछ कटी हुई हो तो उसे देखना आपको घर में क्लेश और आर्थिक नुकसान के संकेत देता है, तो इसका भी ध्यान रखें। साथ ही आपको बता दें दोस्तों कि मंदिर में छिपकली को जाते हुए देखना क्या संकेत होता है, तो इसके पीछे दोस्तों अगर मंदिर में आई छिपकली को आप जाते हुए देखें तो यह भी एक शुभ संकेत होता है। दरअसल मंदिर में यदि आप जिंदा छिपकली और चलती हुई छिपकली कहीं भी देख ले तो वह आपके लिए शुभ ही होगा, फिर चाहे आप उस छिपकली को मंदिर से निकास करते हुए ही क्यों ना देख लें। अब एक जरूरी बात जो हमने वीडियो के शुरू में आपको बताने के लिए बोली थी तो वो है, ए दोस्तों छिपकली मंदिर में दिखना शुभ होता है। अगर वो मंदिर में आती है जाती है कोई बात नहीं, मगर आपको एक खास बात का यहाँ ध्यान रखना जरूरी है। वो क्या दोस्तों आपको बता दें कि आप लोग मंदिर में भगवान की पूजा अर्चना करते हैं और उनका भोग भी रोज लगाते हैं, तो आप ये बात भी याद रखें कि जिस भोग को आप भगवान को चढ़ाते हैं उस भोग को आप तुरंत ही प्रसाद में बांट दें। अगर आप बांट नहीं सकते उसे तो उसको आप ढक कर रखें, क्योंकि दोस्तों छिपकली शुभ होती है मंदिर में दिखना, मगर दोस्त तो अगर वो आपके भोग को खाएगी तो शायद वो आपके खाने लायक ना रहे, तो इस बात का आपको जरूर ध्यान रखना है। भोग को तुरंत बांट दें या उसे ढक कर रखें। तो दोस्तों आज की ये खास जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही वीडियो को एक लाइक जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए हों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।